हेलो और विल्कम दोस्तों मैं हूँ अंबरीश हमेशा की तरह एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल अंबरीश टेक इन्फो में आपका श्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप अपने वर्शब पर अपने फुल साइस की फोटो लगाना चाहते हैं तो आप कैसे लगाएंगे दोस्तों पहले हम क्या करते थे कि जब भी हम वर्षप पर अपने DP लगाते थे तो हमें क्रॉप करके लगाना पड़ता था फुल साइज में हम फोटो को नहीं लगा पाते थे लेकिन आज के वीडियो में आप सीख जाएंगे कि बिना क्रॉप किये आप फुल साइज में वर्षप पर अपने DP को कैसे लगाएंगे दोस्तों इसे लगाने के लिए आपको अपने वर्षप के लिए एक application डाउनलोड करना होगा जो आपके play store में इसली तरीके से मिल जाएगा इसे डाउनलोड करने के लिए आपको अपना play store पोर open करना होगा और यहां पर search करना होगा žैसे ही आप यहाँ सर्च करेंगे तो यह icon देखने को मिल जाएगा यहां से आप easily तरीके से install करलेंगे मैं आलरेड़ी यहाँ से install कर चुका है इसलिए पर open का option दिख रहा है install करने के बाद पर आप इस application को जैसे आप उपें independence याँ आपको मिलेगा दोस्तों यहां पर नीचे देखेंगे तो आपको फोटो इहां पर पर इसाँ फोटो पर कर देंगे तो यहां पर आपको ऊपसेंस lider देखने को मिलेगे तो यहां पर पर सत्रका प्राय動画 ien हो जो भी फोटो यहां पर रखे हुई है वो gallery से जाकर select कर सकते हैं तो मैं select photo पर click करूंगा उसके बाद अब gallery में आपकी फुल size की जो भी फोटो यहां पर रखी हुई है आप वहां पर जाएंगे और उसे choose कर लेंगे example के तोर पे मैं आपको दिखाता हूँ हमारी एक photo है जो हमारे already full size में है मैं उसको यहाँ पर लगा के आपको दिखाता हूँ माली जी यह photo हमने यहाँ से ले लिया यह full size की photo है मैं इसे WhatsApp के DP पर लगा कर दिखाता हूँ उसके बाद आप यहाँ पर adjust पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ fit to circle है fit to frame है fit to यहाँ पर square दिया हुआ है हम fit to circle पर क्लिक कर लेंगे उसके बाद इस size को थोड़ा साइसे यहाँ पर crop लाएंगे adjust करेंगे थोड़ा शाँ अरजिस्ट करने के बाद जैसे मैंने यहाँ पर अरजिस्ट कर लिया है अपने हिसाब से यहाँ पर आप इसे अरजिस्ट कर लेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप इडिट पर जाएंगे इडिट पर जा करके आप यहाँ पर फोटो फ्रेम लगा सकते हैं background image ले सकते हैं background color भी यहां से आप ले सकते हैं यसे background image पर अगर आप click करेंगे तो यहां पर बहुत सारे images आपको देखने को मिल जाएंगे जो आपको अच्छा लग रहा है यहां से आप उसे choose कर लेंगे मैं एक choose करेंगे दिखा दे रहा हूँ माली जी मुझे अच्छा लग रहा है मैंने इसे choose कर लिया तो यहां पर आप देखेंगे बहुत सारे photos यहां पर बिद background के शार देखने को मिल जाएंगे जो photo आपको यहां पर जिसका background अच्छा लग रहा है उसे आप आसानी से यहां से choose कर लेंगे मैं यहां पर इस पर click कर द दे सकते हैं तो इसे आप अपने हिसाब से यहां पर color दे सकते हैं मैं आपको यहां पर डेमे को तेर पर बता रहा हूँ तो यहां पर मैं केवल background image ही यहां पर लिया हुआ हूँ तो अब मैं इसे आपकी worship लगा के दिखाता हूं तो दों तो यह सब कुछ यहां पर adjust करने के करेंगे तो यह आपके गैलरी में जाके safe हो जाएगा और send to profile पर आप click करेंगे तो यह डारिक्ट आपके वर्शप profile पर यह direct कर देगा यहां से आप देखेंगे यह थोड़ा सा यहां पर आइड़ आ रहा है इसे यहां से cross कर देंगे उसके बाद देखेंगे यहाँ पर process होना शुरू हो गया है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप done कर देंगे तो यह easily तरीकी से आप देखेंगे यह देखें वर्ट्षप पर आपके full size का जो है यह मेज लग चुका है दोस्तों यह देखें कितनी आसानी से आपन सीखा कि अगर WhatsApp पर आप full size में अपने photos को लगाना चाहते हैं तो without craft किये आप कितनी आसानी से लगा पाए तो दोस्तों उमीद है कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर दीजे चैनल पे नए आए है तो सस्क्राइब कर दीजे क्योंकि ऐसे टिप्स और ट्रिक्स मैं आप लोगों के लिए लेकि आता रहता हूं तो चलता हूं दोस्तों मिलेंगा अगली वेडियो में तब तक के लिए नमस्कार